जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Khaki Talk में। मैं हूं आपका दोस्त, आपका भाई अनुज सिंह, लेकर आया हूं आपके लिए एक और ज़बरदस्त वीडियो। रेलवे ने संविदा के आधार पर ये वैकेंसी निकाली है। बहुत से बच्चों का सपना है कि वो रेलवे में नौकरी करें, लेकिन कंपटीशन लेवल इतना टफ है कि ये सपना पूरा नहीं हो पाता। रेलवे कई तरीके की वैकेंसी निकालता संविदा के आधार पर, जैसे कि गार्डनर का हो गया और ग्रुप डी की बहुत सारी वैकेंसी संविदा के आधार पर भी निकलती है। इसी तरह ये जो वैकेंसी आई है ये ग्रुप सी की वैकेंसी है। बहुत ही ज़बरदस्त वैकेंसी, ऑफिशियल वर्क है और जो सारी सुविधाएं एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय को दी जाती है, मतलब रेलवे में, वो सारी सुविधाएं कहीं ना कहीं आपको यहाँ भी देखने को मिलेगी। सबसे बड़ी बात है कि ऑल इंडिया की ये वैकेंसी है, एग्ज़ाम आपका होगा नहीं, मेल एंड फीमेल दोनों ही तरीके के कैंडिडेट इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं और जानते हैं वैकेंसी के बारे में। सबसे पहले हम अगर हम बात करते हैं एज की, तो एज यहाँ पर आपको अट्ठारह से पैंतालीस साल एज आपको देखने को मिलेगी। वही नियमानुसार एस सी एस टी को पाँच साल की छूट और ओ बी सी को तीन साल की छूट यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। ग्रुप सी की वैकेंसी है, जैसा कि मैंने आपसे बताया था, ग्रुप सी की ये वैकेंसी है और ये है डाटा एंट्री ऑपरेटर की। अब ग्रुप सी में जो वैकेंसी होती है वो मोस्टली डाटा एंट्री, जिसको हम क्लर्क भी बोलते हैं, क्लर्क की ये वैकेंसी है और यहाँ पर ज़बरदस्त आपको ये यहाँ पर देखने को मिलेगी। जॉब लोकेशन जो होगी, जॉब लोकेशन होगी वो ऑल इंडिया ना होकर गोरखपुर रहेगी। क्या रहेगी? गोरखपुर परिक्षेत्र में आपको कहीं भी जॉब के लिए भेजा जा सकता है, लेकिन ऑल इंडिया के कैंडिडेट इसमें फॉर्म फिल कर सकते हैं। सैलरी यहाँ पर आपको स्टार्टिंग पच्चीस हज़ार रुपये सैलरी देखने को मिलेगी। प्राइवेट सेक्टर में आप जाते हैं, देखते हैं कि आपके पास अगर ग्रेजुएशन है या किसी भी तरीके कोई डिग्री है तो पच्चीस हज़ार रुपये आपको कोई नहीं देता है। आप टाइपिंग जानते हैं भले ही, लेकिन आप जब वहाँ क्लर्क का काम करेंगे तो बहुत ज़्यादा आपको दस से बारह हज़ार रुपये यहाँ पर सैलरी आपको मिलेगी। लेकिन यहाँ गवर्नमेंट की है, गवर्नमेंट का कब मूड बदल जाए, कब क्या नई योजना आ जाए, कब संविदा वालों को परमानेंट कर दिया जाए, कोई भरोसा नहीं है। इसलिए स्टार्टिंग सैलरी आपकी पच्चीस हज़ार। फॉर्म मोड का अगर हम बात करते हैं तो ये आपको ऑनलाइन फॉर्म फिल करने के लिए नहीं मिलेगा। ये फॉर्म आपको फिल करना है ऑफलाइन। ऑफलाइन तरीके से फॉर्म आप फिल कैसे करेंगे इसके बारे में मैं अपने Teligram चैनल पर दे दूंगा। ऑफलाइन फॉर्म है, अपने Teligram चैनल पर इसका लिंक दे दूंगा, पूरी पी डी एफ दे दूंगा, वहां से आप प्रिंट आउट निकाल कर फॉर्म को आसानी से सुविधापूर्वक सावधानीपूर्वक भर के और कहाँ भेजना है वो बता दूंगा। लास्ट डेट जो आपकी यहाँ पर है वो है छब्बीस ग्यारह दो हज़ार चौबीस। अभी काफ़ी समय है आपके पास, निश्चिंत होकर आप फॉर्म भरिए और इसको भेज दीजिए। सबसे इम्पॉर्टेंट बात है कि यहाँ सिलेक्शन प्रोसेस आपका क्या होगा। सिलेक्शन प्रोसेस जैसा कि मैंने आपसे पहले बताया था कि आपसे किसी भी तरीके का कोई भी एग्ज़ाम नहीं लिया जाएगा, केवल और केवल आपका स्किल टेस्ट होगा और एक नॉर्मल सा आपका इंटरव्यू कराया जाएगा। ये दोनों ही टेस्ट अगर आप क्लियर कर लेते हैं तो आपका सिलेक्शन हो जाता है। दूसरी बात आती है कि जैसे कि प्राइवेट सेक्टर में दस से बारह घंटे की ड्यूटी होती है, वो यहाँ पर नहीं है। मैंने आपसे पहले भी कहा था कि जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय की ड्यूटी रहेगी सेम वही रहेगी, यानी कि केवल और केवल आपको आठ घंटे की ड्यूटी यहाँ पर करने को मिलेगी। आठ घंटे में टाइमिंग आपकी क्या रहेगी, साढ़े नौ बजे से साढ़े नौ बजे से छः बजे तक, साढ़े नौ से छः। अब साढ़े नौ बजे कौन जाता है ये आप सभी जानते हैं, दस से छः ही माना जाए। क्वालिफिकेशन यहाँ हम बात करेंगे तो ये है ग्रेजुएशन। ग्रेजुएशन आपका मांगा गया है। अगर आप ग्रेजुएट हैं किसी भी सब्जेक्ट से, बी ए किया है आपने, बी कॉम किया है, बी सी ए किया है, बी बी ए किया है, या फिर आपने बी एस सी किया है, कोई इससे मतलब नहीं है। अगर आप ग्रेजुएट हैं तो ये फॉर्म आप आसानी से फिल कर दीजिए। अब जो मैंने बताया था कि आप जब ऑफलाइन फॉर्म निकाल लेंगे तो आपको ये फॉर्म भेजना कहाँ होगा, ये आप स्क्रीनशॉट लेकर रख लीजिए, ये इतना आप नोट कर लीजिए और यहीं पर आपका फॉर्म जाएगा। फॉर्म कहाँ जाएगा? अपर निबंधक गोरखपुर, न्यायपीठ रोड नंबर सोलह, मुख्यालय परिसर, गोरखपुर, उत्तर प्रदेश। यहाँ पर आप उत्तर प्रदेश भी लिख देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। और ये पिन कोड है, यहीं पर आपको अपना फॉर्म भेजना है। अब फॉर्म आपको कहाँ मिलेगा वो मैंने बता दिया Teligram चैनल पर, या फिर मैं एक डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूंगा, वहाँ से भी आप इसको डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। इससे रिलेटेड अगर आपके पास कोई डाउट है, कोई सवाल है तो बेशक मुझे पूछ लीजिएगा, आपके हर एक सवाल का जवाब मैं देता हूँ। तो चलिए मिलते हैं एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक आप सभी को जय हिंद, जय भारत।